लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती।
अभी तो जंग है जारी, अभी हारा नहीं है तू। जो सहले तंज सारे, ऐसा बेचारा नहीं है तू।
अभी तो जंग है जारी, अभी हारा नहीं तू। जो सहले तंज सारे, ऐसा बेचारा नहीं तू। भरोसा रख खुदा पे और अपने हौसलों पे, तुझे तो चाँद बनना है, कोई तारा नहीं तू। करेंगे वो जो करना है, जो चाहेंगे वो होगा। ये अब तू ठान ले, तकदीर से भी बोल के रख। कसौटी वक्त की है, हौसलों को तोल के रख। जोड़ना है तुझे ऊँचा, परों को खोल के रख। कसौटी वक्त की है, हौसलों।
Good evening all of you. आप सभी को बेटा competitive classes के यूट्यूब चैनल पे मैं आलोक स्वागत करता हूँ। आज हम लोग ज्योग्राफी में भारत के भूगोल सीरीज 15 देखेंगे, जो कि आपके एग्जाम के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। सभी लोग जुड़ें। आपके लिए डेली शाम के सात बजे स्पेशल ज्योग्राफी सीरीज, सुबह के छः बजे डेली करंट अफेयर सीरीज, ये सारा सीरीज आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप सभी रेगुलर क्लास को फॉलो करते रहें, इससे आपका तैयारी काफ़ी बेहतर होगा और आप एग्जाम में बेहतर कर सकते हैं। इसलिए सभी लोग क्लास को फॉलो करते रहें। जो लोग नए हैं सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर सभी लोग मिलकर करते रहें, लिंक शेयर करें, आप सभी लोग लिंक शेयर करें, अपने दोस्तों को शामिल करें। जितना ज़्यादा लोग रहेगा उतना ही ज़्यादा कंपटीशन होगा, मज़ा भी उतना ही ज़्यादा आएगा। इसलिए सभी लोग जुड़ें और अपने दोस्तों को शामिल करें। आज हम लोग भारत के भूगोल में ऋतु और वनस्पति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे। आप सभी लोग जितने लोग जुड़े हैं सभी लोग लाइव चैट में आंसर करेंगे। जितने लोग जुड़े हैं सभी लोग कोशिश करें कि लाइव चैट में आंसर करें। गलतियां से नहीं डरना है, आपको गलतियां से सीखना है। आप कोशिश करें कि डेली हमें कुछ ना कुछ सीखना है और इसी तरह से जो है आगे आप बेहतर करेंगे। तो सभी लोग आंसर करने के लिए रेडी हो जाएं। आपके लिए मैं क्वेश्चन लेकर आ रहा हूं, सभी लोग रेडी हो जाएं। आज का एक नंबर क्वेश्चन है, भारत में कितने प्रकार की ऋतु पाई जाती है? आंसर करें सभी लोग, भारत में कितने प्रकार के ऋतु पाए जाते हैं? ऑप्शन है एक नंबर दो, बी है चार, सी है पाँच और डी है इनमें से कोई नहीं। तो भारत में कितने प्रकार की ऋतु पाई जाती है, इसका आंसर आप सभी लोग करें। सभी लोग लाइव चैट में आंसर करें, जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग लाइव चैट में आंसर करें। भारत में कितने प्रकार की ऋतु पाई जाती है, तो ध्यान रहे कि भारत में चार प्रकार के ऋतु पाई जाती है, यानी कि इसका आंसर बी नंबर होगा। शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शरद ऋतु, ये चार प्रकार के ऋतु भारत में पाई जाती है, ध्यान रखना है। शीत ऋतु 15 दिसंबर से 15 मार्च तक, ग्रीष्म ऋतु 15 मार्च से 15 जून तक, वर्षा ऋतु 15 जून से 15 सितंबर तक और शरद ऋतु 15 सितंबर से 15 दिसंबर तक। ये चार प्रकार के ऋतु भारत में पाई जाती है, आपको ध्यान रखना है। तो ये चार प्रकार की ऋतुएं हैं, शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शरद ऋतु। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सबसे पहले मानसून का आगमन होता है? भारत के किस राज्य में सबसे पहले मानसून का आगमन होता है? ऑप्शन है एक नंबर असम, सेकेंड है पश्चिम बंगाल, थर्ड है महाराष्ट्र और फोर्थ है केरल। तो भारत के किस राज्य में सबसे पहले मानसून का आगमन होता है, इसका आंसर आप सभी लोग करें। जैसे आप सभी पढ़े होंगे ज्योग्राफी में कि ये हमारा भारत है, ठीक है, और यहाँ पर जो है वो नीचे में देखें तो ये हिंद महासागर है, यहाँ पर अरब सागर है और यहाँ पर बंगाल की खाड़ी है। क्लियर है? ये तो आप सभी का क्लियर होगा क्योंकि मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो ये तीनों आपको पता है और ये हमारा प्रायद्वीपीय भारत है, ठीक है। प्रायद्वीप जो तीन तरह से जो है वो तीन तरफ से जल से घिरा हो और एक तरफ से स्थल, उसी को प्रायद्वीप कहते हैं। तो भारत का प्रायद्वीपीय हिस्सा यही है जो कि गोंडवाना लैंड का भाग है। होता क्या है कि जब उत्तरी गोलार्ध में, जैसे दो गोलार्ध है, अगर आप ये नीचे देख सकते हैं हमारा अर्थ है, तो ये दो गोलार्ध में, ऊपर वाले उत्तरी गोलार्ध और नीचे दक्षिणी गोलार्ध। तो उत्तरी गोलार्ध में जब हाई टेम्परेचर होता है तो लो प्रेशर बेल्ट का निर्माण होता है। यहाँ हाई प्रेशर होगा तो लो प्रेशर बेल्ट बनेगा, और यहाँ पर अगर जो है वो लो टेम्परेचर है तो हाई प्रेशर है। तो हवाएँ हमेशा जो है हाई प्रेशर बेल्ट से लो प्रेशर बेल्ट की ओर जाती है। तो अगर दक्षिणी गोलार्ध में जो है वो हाई प्रेशर है और उत्तरी गोलार्ध में लो प्रेशर है, तो हवाएँ जो है वो आपका दक्षिणी गोलार्ध को क्रॉस करके उत्तरी गोलार्ध में पहुंचती है, और जैसे ही उत्तरी गोलार्ध में पहुंचती है तो यहाँ पर कोरियालिस बल कार्य करता है, और कोरियालिस बल आप लोग पढ़े होंगे, हम उत्तरी गोलार्ध में हवाएं अपनी दाईं ओर मुड़ जाती है। तो जैसे ही ये हवाएं विषुवत रेखा को क्रॉस करके उत्तरी गोलार्ध में पहुंचती है तो यहाँ पर कोरियालिस बल कार्य करती है और इसका डायरेक्शन जो है वो दक्षिण पश्चिम हो जाती है। ध्यान रखिएगा, दक्षिण पश्चिम इसका जो है डायरेक्शन होती है। इस तरह से हवाएँ जो है वो भागना शुरू करती है। तो भारत में मानसूनी शाखा दो भाग में बढ़ जाती है, एक अरब सागर शाखा और एक बंगाल की खाड़ी शाखा। तो ये दोनों शाखा से जो है वो हवाएँ इधर की ओर चलती है और सबसे पहले वर्षा जो होती है दक्षिण पश्चिम मानसून से, ध्यान रखिएगा दक्षिण पश्चिम हवा को ही मानसून कहा जाता है या दक्षिण पश्चिम मानसून कहा जाता है। तो इससे सबसे पहले वर्षा जो होती है वो ध्यान रखिएगा कि केरल के मालाबार तट पे होती है। तो इस प्रकार जो है वो सबसे पहले मानसून का आगमन कहाँ होगा? तो केरल में होगा, आपको ध्यान रखना है। तो डी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा क्या है? तो अभी हम लोग देखें कि ये हवाएँ जो चलती है तो हवाएँ चलती है आपका ग्रीष्म ऋतु में, क्योंकि ग्रीष्म ऋतु में जब टेम्परेचर हाई रहेगा तभी तो लो प्रेशर बेल्ट बनेगा। तो यहाँ हवाएँ जो है ग्रीष्म ऋतु में चलती है। तो यहीं से क्वेश्चन आया कि भारत के ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा क्या है, यानी कि ग्रीष्मकालीन में जो है, ग्रीष्मकालीन ऋतु में जो है वो मानसून का दिशा क्या हो जाता है। ऑप्शन है उत्तर से दक्षिण, सेकेंड है दक्षिण पश्चिम से दक्षिण पूर्व, नेक्स्ट है दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व और नेक्स्ट है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर आप सभी लोग करें, सभी लोग इसका आंसर करें। क्वेश्चन समझिए, अभी हम बताए थे, आप समझ सकते हैं इस फिगर से कि इसका डायरेक्शन क्या है। तो देखिए कि यहाँ से ये बढ़ रही है तो इसका डायरेक्शन अगर हम करें तो ये दक्षिण पश्चिम, और इधर जा रही है तो इसका डायरेक्शन किधर की ओर जा रही है, तो उत्तर पूर्व की ओर। तो इस तरह से जो है आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। इसका आंसर जो है वो सी नंबर हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व मानसून की प्रवाह की दिशा हो जाती है, तो इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन सा है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने जो है वो कौन सा है। जैसे हम लोग देखिए अभी कि हवाएँ जो है वो ग्रीष्म ऋतु में दक्षिणी गोलार्ध से उत्तरी गोलार्ध की तरफ भाग रही है। क्यों? क्योंकि उत्तरी गोलार्ध में हाई टेम्परेचर है। जब उत्तरी गोलार्ध में लो टेम्परेचर होगा और दक्षिणी गोलार्ध में हाई टेम्परेचर होगा, ध्यान रखिएगा, जब उत्तरी गोलार्ध में यहाँ पर हाई टेम्परेचर हो जाएगा और यहाँ पर लो टेम्परेचर होगा तो आप क्या यहाँ पर ये स्थिति देखें, लेकिन अब उल्टा स्थिति होगा।
अब यहाँ पर दक्षिणी गोलार्ध में जो है वो दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा कि हाई टेम्परेचर और उत्तरी गोलार्ध में लो टेम्परेचर। तो उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, हाई प्रेशर बेल्ट का निर्माण होगा, दक्षिणी गोलार्ध में लो प्रेशर बेल्ट का निर्माण होगा। तो हवाएँ अब दक्षिणी उत्तरी गोलार्ध से दक्षिणी गोलार्ध की ओर भागेगी, तब ये हवाएँ जो भी हवा यहाँ गई थी वो सारी हवा यहाँ से रिटर्न होगी। तो इसका डायरेक्शन जो है वो उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर हो जाती है। तो इस तरह से जो है ये जब रिटर्न करती है तो बंगाल की खाड़ी से कुछ आर्द्रता लेकर तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पे वर्षा होती करती है, जो कि शीत ऋतु में ये स्थिति देखने के लिए मिलती है, ठंडा के दिन में जो है ये स्थिति देखने के लिए मिलती है। तो इस तरह से जो है वो लौटती मानसून से आपका वर्षा यहीं या फिर उत्तर पूर्व मानसून से ये वर्षा जो है कोरोमंडल तट पे होती है, जो कि तमिलनाडु में। तो अगर लौटती मानसून से बात करें कि लौटती मानसून से कहाँ पे वर्षा होगी, तो भारत में सिर्फ तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पे वर्षा होती है लौटती मानसून से, आपको ध्यान रखना है। तो इसी प्रकार इसका आंसर होगा कि तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन सा है। तो आप अब आप इसका महीना निकाल सकते हो। ऑप्शन है मार्च अप्रैल, नेक्स्ट है जून जुलाई, नेक्स्ट है सितंबर अक्टूबर और नेक्स्ट है नवंबर दिसंबर। तो जब ठंडा का मौसम होगा, शीत ऋतु की स्थिति होगी, तभी तो जो है ये मानसून वापस लौटेगी। तो इस प्रकार इसका आंसर जो है वो इसका आंसर नवंबर दिसंबर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा नवंबर दिसंबर इसका आंसर होगा। तो डी नंबर इसका आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। तमिलनाडु में मानसून के सामान्य जो है वो महीना कौन सा होगा, तो ध्यान रखना है कि आपका नवंबर और दिसंबर हो जाएगी। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा डी नंबर, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है, यानी कि भारत को सबसे अधिक वर्षा जो है वो किससे प्राप्त होती है। ऑप्शन है उत्तर पूर्वी मानसून से, नेक्स्ट है वापस होती मानसून यानी कि लौटती मानसून, नेक्स्ट है दक्षिण पश्चिम मानसून और नेक्स्ट है संवाहनिक वर्षा से। तो इसका आंसर आप सभी लोग करें कि सबसे अधिक वर्षा भारत में जो होती है वो किससे होती है। सभी लोग आंसर करें, जितने लोग लाइव चैट में जुड़े हैं सभी लोग आंसर करें और सभी लोग कोशिश करें कि क्लास जब तक समाप्त न हो तब तक यहाँ से जाना नहीं है, चाहे कितना भी इम्पोर्टेंट काम क्यों ना हो, क्योंकि आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट वर्क जो है वो यही है। इसलिए आप सभी अंत तक जरूर बने रहें और लाइव चैट में आंसर करते रहें। तो भारत की सर्वाधिक वर्षा प्राप्त जो होती है वो दक्षिण पश्चिम मानसून से ही प्राप्त होती है, जो कि जून में दस्तक देती है। सबसे पहले केरल के मालाबार तट पे वर्षा होती है। तो इसका आंसर सी नंबर होगा, ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आम्र वर्षा संबंधित है। आम्र वर्षा संबंधित है, आपको आंसर करना है। एक नंबर ऑप्शन है बिहार, नेक्स्ट है केरल, नेक्स्ट है राजस्थान और नेक्स्ट है इनमें से कोई नहीं। सभी लोग इसका आंसर करें कि आम्र वर्षा, आम्र वर्षा संबंधित है। जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग इसका आंसर करें, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आम्र वर्षा संबंधित है तो ध्यान रहे कि जब ग्रीष्म काल की समय आती है तो ग्रीष्म काल में मानसून का आगमन होता है जून जुलाई में, लेकिन उस आगमन से पूर्व जो है वो कुछ वर्षा हो जाती है भारत में कहीं कहीं पे। तो यही वर्षा जो है वो केरल में जब होती है, यानी कि मानसून आगमन के पूर्व की वर्षा, उसी को केरल में कहा जाता है आम्र बौछार या मैंगो सावर। तो इसका आंसर बी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा केरल, ठीक है। तो आम्र वर्षा केरल में जो है हो जाता है, तो इस प्रकार जो है वो ध्यान रखना है कि आम्र वर्षा, तो ये वर्षा जो है वो मानसून पूर्व वर्षा है। अगला क्वेश्चन है कि भारत के उत्तरी मैदान में शीत ऋतु में वर्षा होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये कि भारत के उत्तरी मैदान में, अगर हम भारत के ऊपर बात करें उत्तरी मैदान में, तो शीत ऋतु में जो वर्षा होती है वो किससे होती है? ऑप्शन है पश्चिमी विक्षोभ, नेक्स्ट है बंगाल की खाड़ी, नेक्स्ट है अरब सागर मानसून से और नेक्स्ट है लौटती मानसून से। आप लोग इसका आंसर करें, सभी लोग इसका आंसर करें कि जो है वो उत्तरी मैदान में शीत ऋतु में जो वर्षा होती है वो किसके वजह से होती है। तो ध्यान रहे इसका आंसर हो जाएगा पश्चिमी विक्षोभ से। पश्चिमी विक्षोभ से भूमध्य सागर से में जो है आपको पता है भूमध्य सागरीय क्षेत्र में वर्षा जो है शीत ऋतु में होती है। यही वर्षा जो है वो पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान को पार करके जो है वो भारत में प्रवेश करती है और भारत के उत्तरी क्षेत्र में जो है कुछ वर्षा करती है, जो कि रबी के फसल के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। तो इसी को पश्चिमी विक्षोभ कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा कि भारत के उत्तरी मैदान में जो वर्षा होती है शीत ऋतु में, उसे पश्चिमी विक्षोभ से वर्षा कहा जाता है। तो ध्यान रखना है, जबकि लौटती मानसून से तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पे वर्षा होती है। तो ये ध्यान रखना है कि पश्चिमी विक्षोभ से ये वर्षा होती है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर कहाँ पर स्थित है? भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर कहाँ पर स्थित है, आपको आंसर करना है। एक नंबर ऑप्शन है चेन्नई, नेक्स्ट है विशाखापत्तनम, नेक्स्ट है हैदराबाद और नेक्स्ट है पोर्ट ब्लेयर। तो सभी लोग इसका आंसर करें, जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग आंसर करें कि जो है वो भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर कहाँ पर स्थित है। जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग आंसर करें। तो ध्यान रहे कि भारत में सुनामी वार्निंग सेंटर जो है वो हैदराबाद में स्थित है, यानी कि सी नंबर इसका आंसर होगा, हैदराबाद में स्थित है। और इसका परिचालन जो है वो 2005 से हो रहा है, तो ये हैदराबाद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग कहाँ स्थापित है?
भारतीय मौसम विज्ञान विभाग कहाँ पर स्थापित है, इसका आंसर करें। एक नंबर ऑप्शन है नई दिल्ली, नेक्स्ट है नागपुर, नेक्स्ट है पुणे और नेक्स्ट है इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग स्थापित है कहाँ पर, सभी लोग आंसर करें। तो ध्यान रखना है कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। नई दिल्ली में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग स्थापित है, आपको ध्यान रखना है। ये मौसम विज्ञान विभाग जो है वो नई दिल्ली में स्थित है, आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि मानसून पूर्व वर्षा को टी वर्षा कहा जाता है। अभी हम लोग आम्र बौछार देखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानसून पूर्व वर्षा जो इसे टी वर्षा कहा जाता है, आंसर करें। एक नंबर ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, नेक्स्ट है कर्नाटक, नेक्स्ट है असम और नेक्स्ट है इनमें से कोई नहीं। सभी लोग आंसर करें, सभी लोग आंसर करें, काफी आसान क्वेश्चन है। जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग इसका आंसर करें, काफी आसान क्वेश्चन है। और अभी हम बताए थे आम्र वर्षा, उसी प्रकार जो है ये टी वर्षा, टी वर्षा जो है वो कहाँ पर होता है और कहाँ इसे टी वर्षा कहा जाता है मानसून पूर्व वर्षा को, इसका आंसर आप सभी लोग करें। तो ध्यान रहे इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर कर्नाटक। कर्नाटक में इसे जो है वो टी वर्षा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानसून पूर्व वर्षा, मानसून पूर्व वर्षा ध्यान रखना है, मानसून पूर्व वर्षा जो है वो मानसून पूर्व वर्षा को कॉफी सावर कहा जाता है। कॉफी सावर कहाँ पर कहा जाता है, आपको आंसर करना है। कॉफी सावर कहाँ पर होता है, तो आप लोग इसका आंसर करें। ध्यान रखें, रखें ये वाला क्वेश्चन का आंसर आप लोग चेंज करेंगे, इसका आंसर पश्चिम बंगाल हो जाएगा, इसका आंसर पश्चिम बंगाल हो जाएगा। एक नंबर कर्नाटक नहीं होगा, बदल लेंगे आंसर इसका, पश्चिम बंगाल। इसका आंसर आप सभी लोग करें। इलेवन नंबर क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग करें कि मानसून पूर्व वर्षा को कॉफी सावर कहाँ कहा जाता है, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, असम, इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रहे कर्नाटक में इसे जो है वो कॉफी सावर कहा जाता है, तो बी नंबर इसका आंसर होगा। तो कॉफी सावर कर्नाटक और टी सावर पश्चिम बंगाल में। और ये सब वर्षा मानसून पूर्व वर्षा है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, ग्रीष्म ऋतु में नॉर्वेस्टर की तरह चलने वाली तेज गर्म हवा को काल वैसाखी कहाँ कहा जाता है? तो ग्रीष्म ऋतु में ध्यान रखना है, ग्रीष्म ऋतु यानी गर्मी के दिनों में नॉर्वेस्टर की तरह चलने वाली तेज गर्म हवा को काल वैसाखी कहाँ पर कहा जाता है?
ऑप्शन है एक नंबर बिहार, नेक्स्ट है बंगाल, नेक्स्ट है असम और इनमें से कोई नहीं। आंसर करें सभी लोग, जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग आंसर करें। तो ध्यान रहे कि ग्रीष्म ऋतु में नॉर्वेस्टर की तरह चलने वाली तेज गर्म हवा को काल बैसाखी जो है वो पश्चिम बंगाल में कहा जाता है। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला है, तुम्हें कौन रोक सकता है? तुम एक ऐसी चिंगारी हो कि तुम दिल से ठान लो तो तुम्हारे लिए दुनिया में असंभव कुछ भी नहीं। तो समझिए कि आप एक चिंगारी हैं, अगर आप ठान लिए हैं तो आपके लिए जो है वो दुनिया में कोई भी चीज़ असंभव नहीं है। और ये सफलता तो बहुत छोटी चीज़ है, इसलिए आप अपने अंदर जो है चिंगारी को जलाएं, तभी जाकर जो है वो कोई भी असंभव चीज़ संभव हो पाएगा। इसलिए आप लोग ठान लें और चिंगारी को जला दें और असंभव को संभव बनाने के लिए चल पड़े, तभी जो है वो कुछ हो सकता है। तो कोई नहीं रोक सकता है। अगर आप अपने अंदर की शक्ति को पहचान लेंगे तो आपको कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि आप जो है वो दुनिया के सबसे शक्तिशाली व्यक्ति हैं। तो इसलिए आपको ठानना है, आप अपने अंदर की शक्ति को पहचानें और असंभव को संभव बना डालें। बहुत आसान है, लेकिन इसके लिए सिर्फ जो है वो ठानना होगा। समझ सकते हैं आप लोग। क्वेश्चन है आगे, सबसे अधिक वर्षा होती है। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि सबसे अधिक वर्षा होती है। ऑप्शन है कोलकाता, नेक्स्ट है पटना, नेक्स्ट है धन इलाहाबाद और नेक्स्ट है दिल्ली। तो सबसे अधिक वर्षा होती है, आपको आंसर करना है। सभी लोग इसका आंसर करें, सभी लोग इसका आंसर करें। जैसे हम लोग देखे थे कि दक्षिण पश्चिम मानसून जब क्रॉस करके भारत के लगभग पूरे भारत में वर्षा करती है, तो ये वर्षा बंगाल की खाड़ी के शाखा होते हुए अराकान योमा पर्वत से टकरा के ऐसे ऐसे बढ़ती है, ठीक है, यानी कि पूर्व से पश्चिम की तरफ बढ़ती है। तो उस तरह से पूर्व से पश्चिम बढ़ती है तो इसके वर्षा की मात्रा घटते चली जाती है। सबसे अधिक वर्षा कोलकाता में होगी, जहाँ पर एक सेंटीमीटर वर्षा होती है। फिर पटना में जो है वो कोलकाता के पूर्व में जो है पटना है, पश्चिम में पटना है, तो जैसे जैसे पश्चिम की ओर बढ़ेंगे घटते चला जाता है। पटना में 117 सेंटीमीटर वर्षा होती है, इलाहाबाद में 107 सेंटीमीटर वर्षा होती है, दिल्ली में वही पैंसठ सेंटीमीटर वर्षा होती है। तो जैसे जैसे पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ते हैं वैसे वैसे वर्षा की मात्रा घटते चला जाता है। तो इस प्रकार सबसे अधिक वर्षा जो है वो कोलकाता में होती है, आपको ध्यान रखना है। उम्मीद करते हैं कि आप सभी इस क्वेश्चन को समझ चुके होंगे, ठीक है। आइए आगे चलते हैं हम लोग। वनस्पतियों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप लोग इसका आंसर करेंगे कि भोजपत्र वृक्ष मिलता है।
भोजपत्र वृक्ष जो है वो मिलता है कहाँ पर? ऑप्शन है अरावली पर्वतमाला में, नेक्स्ट है हिमालय में, नेक्स्ट है नीलगिरी श्रृंखला में और इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर आप सभी लोग करें कि भोजपत्र वृक्ष कहाँ पर मिलता है, आप लोग आंसर करें। तो ध्यान रहे कि भोजपत्र वृक्ष जो है वो हिमालय क्षेत्र में पाया जाता है। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। भोजपत्र वृक्ष जो है हिमालय क्षेत्र में मिलता है और काफ़ी महत्वपूर्ण है भोजपत्र वृक्ष। इस वृक्ष के सफ़ेद कागज की तरह दिखने वाला छाल का प्रयोग जो है वो प्राचीन काल में लोग लिखने का प्रयोग में लाता था। ठीक है, तो भोजपत्र पर प्राचीन काल में लोग लिखता था और ये वृक्ष जो है वो हिमालय क्षेत्र में देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कत्था बनाने हेतु किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है? कत्था बनाने हेतु जो है वो किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है, आपको आंसर करना है। सभी लोग लाइव चैट में आंसर करें। तो ध्यान रहे कि कत्था बनाने हेतु जो है वो किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है साल, नेक्स्ट है खैर, नेक्स्ट है बबूल और नेक्स्ट है साजा। तो इसका आंसर सभी लोग करें। तो ध्यान रहे इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर खैर। खैर की लकड़ी से जो है कत्था बनाया जाता है, तो इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस पौधे में फूल नहीं होते हैं? इसका आंसर आप सभी लोग करें। निम्न में से किस वृक्ष में जो है पौधे में फूल नहीं होता है? ऑप्शन है कटहल, नेक्स्ट है गुल्लर, नेक्स्ट है फर्न और नेक्स्ट है आर्किड। इसका आंसर आप सभी लोग करें। तो ध्यान रहे कि जो है वो फर्न में, फर्न यानी कि सी नंबर, फर्न में जो है वो फूल नहीं होता है क्योंकि जो है ये पौधे बीज रहित होते हैं, इन पौधों में फूल नहीं होते हैं। तो ध्यान रखना है कि फूल नहीं होगा तो फर्न पौधा में, और यह पौधा बीज रहित यानी कि इसमें बीज नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सा वृक्ष समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? कौन सा वृक्ष जो है वो समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? ऑप्शन एक नंबर देवदार, नेक्स्ट है चीर, नेक्स्ट है साल और नेक्स्ट है सागौन। तो निम्न में से कौन सा वृक्ष समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? आप लोग आंसर करें, सभी लोग आंसर करें कि समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर जो है वो कौन सा वृक्ष पाया जाता है। तो ध्यान रहे इसका आंसर हो जाएगा आपका देवदार। देवदार वृक्ष जो है वो समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाई जाती है। ये हिमालय में लगभग जो है 1500 से 2500 मीटर की ऊंचाई के मध्य पाए जाते हैं। 1500 से 2500 के मध्य ऊंचाई पे पाया जाता है। तो सबसे ऊंचाई पर, समुद्र तल से सबसे ऊंचाई पर स्थित जो है वो वृक्ष देवदार का वृक्ष होता है, आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है पर्यावरण संतुलन के लिए किसी भी देश या एक निश्चित भूभाग के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर वन होना आवश्यक है? यानी कि पर्यावरण संतुलन के लिए वृक्ष होना काफ़ी जरूरी होता है। तो किसी भी देश या एक निश्चित भूभाग के कितने प्रतिशत क्षेत्र पर वन होना आवश्यक है? ऑप्शन है थर्टी थ्री, नेक्स्ट है थर्टी फाइव, नेक्स्ट है फोर्टी और नेक्स्ट है फिफ्टी। तो इसका आंसर आप सभी लोग करें कि पर्यावरण संतुलन के लिए किसी भी देश या एक निश्चित भूभाग के प्रतिशत क्षेत्रफल पर जो है वो कितना प्रतिशत पर वन होना आवश्यक है। तो ध्यान रखना है कि कुल क्षेत्रफल का जो है वो थर्टी थ्री प्रतिशत क्षेत्रफल पर जो है वन होना आवश्यक है पर्यावरण संतुलन के लिए। तो आप सभी ध्यान रखेंगे, इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि सबसे अधिक वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य, सबसे अधिक वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य। ऑप्शन है एक नंबर मध्य प्रदेश, नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ और नेक्स्ट है मिजोरम। तो सबसे अधिक वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य कौन है? सभी लोग लाइव चैट में आंसर करें, सबसे अधिक वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य कौन है? तो ध्यान रहे इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर मध्य प्रदेश हो जाएगा। सबसे अधिक वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य मध्य प्रदेश है, सेकंड पे अरुणाचल प्रदेश है और थर्ड पे छत्तीसगढ़ है। लगातार ये तीन राज्य हैं जो सबसे अधिक वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य है। तो सबसे अधिक मध्य प्रदेश आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि सबसे अधिक प्रतिशत वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य कौन है? तो अभी तो हम देखें कि सबसे अधिक वन क्षेत्र जो है मध्य प्रदेश में है और सबसे अधिक प्रतिशत वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य कौन है, आपको आंसर करना है। एक नंबर ऑप्शन है मध्य प्रदेश, नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ और नेक्स्ट है मिजोरम। तो सबसे अधिक प्रतिशत वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य कौन है, आप लोग आंसर करें। तो ध्यान रहे इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर मिजोरम। प्रतिशत में सबसे अधिक मिजोरम में है और क्षेत्रफल में सबसे अधिक मध्य प्रदेश में वन है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी का क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है कि सबसे कम वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य कौन है? सबसे कम वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य कौन है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, नेक्स्ट है हरियाणा, नेक्स्ट है पंजाब और नेक्स्ट है मिजोरम। तो सबसे कम वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य कौन है, आपको आंसर करना है। सबसे अधिक मध्य प्रदेश, सबसे अधिक प्रतिशत में मिजोरम और सबसे कम वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य कौन है? तो ध्यान रखना है इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर हरियाणा। सबसे कम वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य हरियाणा है और दूसरा सबसे कम वन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य जो है वो पंजाब है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय वन संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था? भारतीय वन संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था? ऑप्शन है 1975, 1980, 1905 और इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय वन संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? सभी लोग इसका आंसर करें। जितने लोग लाइव चैट में हैं सभी लोग आंसर करें और सभी लोग अंत तक बने रहे। ये नहीं कि आईपीएल शुरू हो गया, आईपीएल देखने जो है वो चल दिए क्लास छोड़कर, तो आईपीएल के वजह से आप बहुत कुछ खो बैठेंगे। इसलिए आईपीएल पे उतना ही ध्यान रहे, आपको जो करना है, आपका जो वर्क है उस पर ज़्यादा फोकस करें। आईपीएल से ही सब कुछ नहीं होगा, आपका जो वर्क है उस पर ज़्यादा फोकस करना है। आईपीएल के वजह से जो है वो अपने पढ़ाई में कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं आना चाहिए। अगर आप आईपीएल की वजह से डिस्टर्ब होते हैं तो आपको बहुत नुकसान होगा, इसलिए उस नुकसान को आप भरपाई नहीं कर पाएंगे, इसलिए जो है वो सचेत रहें। तो ध्यान रहे, इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर 1980। 1980 में भारतीय वन संरक्षण अधिनियम लागू हुआ था, आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, वन अनुसंधान संस्थान स्थित है। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है, आप लोग आंसर करें। एक नंबर ऑप्शन है देहरादून, नेक्स्ट है मसूरी, नेक्स्ट है अहमदाबाद और नेक्स्ट है भोपाल। इसका आंसर आप सभी लोग करें, सभी लोग इसका आंसर करें कि वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है। तो ध्यान रहे, इसका आंसर हो जाएगा एक नंबर देहरादून। वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में स्थित है और इसकी स्थापना 1905 ईस्वी में की गई थी। ध्यान रखना है, 1905 में जो है वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना हुआ था और ये देहरादून में स्थित है, देहरादून उत्तराखंड में। तो इसकी स्थापना 1905, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए कि वन प्रबंधन संस्थान स्थित है। वन प्रबंधन संस्थान स्थित है, ऑप्शन है अहमदाबाद, नेक्स्ट है भोपाल, नेक्स्ट है ए प्लस बी और इनमें से कोई नहीं। तो वन प्रबंधन संस्थान ध्यान रखना है, वन प्रबंधन संस्थान स्थित है तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, अहमदाबाद और भोपाल, ये दोनों स्थान पर वन प्रबंधन संस्थान स्थित है। और भोपाल का जो वन प्रबंधन संस्थान है इस यह एशिया में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखता है, भोपाल में जो वन प्रबंधन संस्थान है। तो ये ध्यान रखना है, इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, सभी लोग लास्ट क्वेश्चन का आंसर लाइव चैट में जरूर करें। ज्वारीय वन के प्रमुख वनस्पति है, ज्वारीय वन के प्रमुख वनस्पति कौन है? ऑप्शन है एक नंबर सेनोरिटा, नेक्स्ट है फोनिक्स, नेक्स्ट है ए प्लस बी और नेक्स्ट है खजूर। तो ज्वारीय वन के प्रमुख वनस्पति कौन है, आपको आंसर करना है, सभी लोग इसका आंसर करें। तो ध्यान रहे, ज्वारीय वन की प्रमुख वनस्पति जो है वो सेनोरिटा और फोनिक्स दोनों है, यानी कि ए प्लस बी, इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा, आपको ध्यान रखना है। तो आज कुल आपके लिए 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, आप सभी इसे एक दो बार देखें और पीछे के जितने वीडियो हैं सारे रिकॉल करते रहें। और नेक्स्ट सैटरडे के दिन जो है वो आपका ज्योग्राफी टेस्ट आपका जो है ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी वन से लेकर थर्टी तक के वीडियो से ही क्वेश्चन रहेंगे, इसलिए आप सभी उसे रिकॉल करें और ज़बरदस्त तैयारी के साथ आएँ ताकि आप टेस्ट में बेहतर कर सकें। तो सभी लोग जुड़े रहें और लिंक शेयर करते रहें, क्लास का आनंद लें और अपने तैयारी के लेकर सीरियस रहें। तो आज यहीं तक, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। गुड नाइट सभी लोगों को, गुड नाइट।